तो दोस्तों, पंजाब किंग जो IPL 2024 के प्लेऑफ में क्वालिफाई करने में नाकामयाब रही थी, लेकिन अब ये टीम IPL 2025 की तैयारियों में लग चुकी है और IPL 2025 के लिए एक नए कप्तान की घोषणा करेगी। तो ऐसे में कौन सा खिलाड़ी होगा जो पंजाब किंग का कप्तान IPL 2025 में बनेगा, इस वीडियो में आपको पंजाब किंग के नए कप्तान के बारे में जानने को मिलने वाला है। तो दोस्तों, वीडियो रहने वाली है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, वीडियो में अंत तक बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। वैसे दोस्तों, IPL से जुड़ी हर छोटी बड़ी नई अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आइए चलो वीडियो स्टार्ट कर। दोस्तों, जैसे कि शिखर धवन को IPL 2024 के लिए पंजाब किंग्स ने कप्तान बना था और शिखर धवन जब चोटिल हुए थे तो उनकी जगह सैम करन जो है पंजाब किंग की कप्तानी की थी और बाद में सैम करन के बाद जितेश शर्मा ने भी पंजाब किंग की कप्तानी की थी। लेकिन अब IPL 2025 के लिए एक नए कप्तान की तलाश है पंजाब किंग को, जिनमें तीन बड़े नाम निकलकर सामने आ रहे, जिनमें से कोई एक प्लेयर होगा जो पंजाब किंग का अगला कप्तान बनेगा। जिनमें सबसे पहला जो नाम है बेन स्टोक्स का। बेन स्टोक्स एक बेहतरीन ऑलराउंडर है, IPL 2024 नहीं खेले थे लेकिन IPL 2025 के मेगा ऑक्शन का पार्ट बनेंगे और मेगा ऑक्शन में बेन स्टोक्स का नाम आते ही पंजाब किंग की निगाहें पूरी तरह से बेन स्टोक्स पर टिके रहेंगे और बेन स्टोक्स को पंजाब किंग्स IPL 2025 के मेगा ऑक्शन में टारगेट करके अपने टीम में शुमार कर सकती है और IPL 2025 के लिए बेन स्टोक्स को नया कप्तान घोषित कर सकती है। जबकि दूसरा जो नाम है ग्लेन मैक्सवेल का। ग्लेन मैक्सवेल को रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु रिलीज करने वाली है, ऐसा कई रिपोर्ट का मानना है। तो ऐसे में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु अगर ग्लेन मैक्सवेल को रिलीज करती है तो ये IPL 2025 के ऑक्शन का पार्ट बन जाएंगे और ऑक्शन में नाम आते पंजाब किंग की निगाहें पूरी तरह से ग्लेन मैक्सवेल पर टिकी रहेंगे और IPL 2025 के मेगा ऑक्शन में ग्लेन मैक्सवेल को टारगेट करके पंजाब किंग अपनी टीम में शामिल कर लेगी और IPL 2025 के लिए अपनी टीम का कप्तान बना सकती है। इससे पहले भी पंजाब किंग की कप्तानी ग्लेन मैक्सवेल जो है कर चुके हैं, जो कि इस टीम के लिए काफी बेहतरीन ग्लेन मैक्सवेल ऑप्शन बन सकते हैं। तो वहीं तीसरा जो नाम है रोहित शर्मा का। रोहित शर्मा भी इस टीम की कप्तानी करते हुए नजर आ सकते हैं। अगर रोहित शर्मा ऑक्शन का पार्ट बनते हैं तो पंजाब किंग्स IPL 2025 में रोहित शर्मा को खरीदकर अपने टीम में शामिल कर लेगी और IPL 2025 के लिए अपनी टीम का कप्तान बना सकती है। तो ग्लेन मैक्सवेल, बेन स्टोक्स और रोहित शर्मा में से कोई एक प्लेयर होगा जो अगला कप्तान पंजाब किंग का बन सकता है। तो आपको क्या लगता है किस प्लेयर को कप्तान बनाना चाहिए पंजाब किंग को, comment करके आप हमें अपनी राय जरूर दें। तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.